गेहूँ की बढ़ रही कीमतों को काबू करने की योजना है। इसके लिए सरकार गेहूँ आयात पर 40 फीसदी ड्यूटी को खत्म कर सकती है। इसी के साथ कारोबारियों के लिए भंडार पर सीमा भी लगा सकती है। गेहूँ के दूसरे सबसे बड़े उत्पादक देश भारत में इस समय कीमतें रिकॉर्ड स्तर पर पहुँच चुकी हैं। भीषण गर्मी के चलते फसल के नुकसान को देखते हुए सरकार ने मई में ही गेहूँ के निर्यात पर रोक लगा दी थी। बावजूद इसके घरेलू कीमतें ऊँचे स्तर पर बनी रही। कारोबारियों ने कहा है कि अगर सरकार आयात ड्यूटी हटाती है और अंतर्राष्ट्रीय कीमतें कम होती हैं तो त्योहारी सीजन में आयात शुरू हो सकता है। उस समय घरेलू बाजार में भाव ज्यादा हो जाते हैं। मिली जानकारी के मुताबिक केंद्र सरकार गेहूँ के भाव को नीचे लाने के लिए सभी संभाव, संभावित विकल्पों पर विचार कर रही है। सरकार के पास इस साल बाजार में हस्तक्षेप करने के लिए सीमित विकल्प हैं, क्योंकि खरीद छप्पन से सत्तावन फीसद गिरकर एक करोड़ अठासी लाख टन हो गई है। नई फसल नौ महीने के बाद ही उपलब्ध हो पाएगी, तब तक भंडार का उपयोग सावधानी से करना होगा। आपको बता दें कि देश में गेहूँ का स्टॉक पंद्रह साल के निचले स्तर पर आ गया है और ये एक अगस्त 2008 के बाद सबसे कम है। वर्तमान में भारतीय खाद्य निगम और राज्य सरकार की एजेंसियों के पास केंद्रीय पुल में गेहूँ का स्टॉक इस महीने की शुरुआत में 26.6 मिलियन टन तक गिर गया, जो 1 अगस्त 2008 के बाद का सबसे निचला स्तर है। उम्मीद है कि 1 अक्टूबर तक यह 22.5 मिलियन टन हो जाएगा। गेहूँ के स्टॉक में कमी के लिए मौजूदा रबी सीजन में खरीद को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है, क्योंकि खरीद छप्पन से सत्तावन प्रतिशत से अधिक की खरीद में गिरावट देखने को मिली है। इस बार उत्पादन में भी कमी देखी गई है। वहीं मई 2020 से ही केंद्र सरकार राशन योजना के तहत 80 करोड़ लोगों को गेहूँ बांट रही है। इससे भी स्टॉक प्रभावित होता दिखाई दिया है। कृषि मंत्रालय ने कहा है कि इस बार मार्च के महीने में अत्यधिक तापमान हो जाने के कारण देश में गेहूँ के उत्पादन में तीन फीसद की गिरावट दर्ज की गई है। तो ऐसे में माना जा रहा है कि आने वाले समय में हो सकता है कि गेहूँ की कीमतों में ज्यादा गिरावट ना आए और कीमतें आगे चलकर तेज ही बनी रहें। Bureau report, market times TV.